हेलो फ्रेंड्स, मैं अमरेंद्र सिंह आप सभी का अपने YouTube channel Tiptop classes पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, हमारा लगभग सभी यानी कि मैथ्स जो आपकी क्लासेस चल रही थी, लगभग सारे चैप्टर्स आपके कंप्लीट हो चुके हैं। तो मैंने सोचा कि अब आपको एक Model paper दिया जाए जिससे आपको पता चले मैंने कितना सीखा। ठीक है, तो आप लोग अपने आप जैसे ये क्वेश्चन दिए गए हैं, मैंने सामने लिख दिया पांच क्वेश्चन। ठीक है, पांच क्वेश्चन खुद आप तुरंत इसको देखिए और इनका सोल्यूशन कीजिए, और सोल्यूशन करने के बाद टिक करिए कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो आप लोग क्या करेंगे, यही क्वेश्चन जितने क्वेश्चन आपके दिए गए हैं, ये आपके जैसे Model paper जैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते सेम टू सेम पैटर्न वही मैंने रखा है, लेकिन थोड़ा लेवल उससे मैंने थोड़ा ऊपर रखा है, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा लेवल अगर हमारा ऊपर रहेगा तो कोई भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। यानी कि आपने अगर हमारे पेपर जो मैंने बनाया है, सेट किया है, सेम इसी पैटर्न पे आएगा। 25 नंबर का पेपर रहेगा, एक घंटे तक आपका पेपर देना होगा। ये कोशिश करिए कि 45 मिनट का आपका पेपर हो जाए, 15 मिनट में आप रिवाइज कर लिए। ठीक है, तो आप इसको अगर इस पेपर में आपके लगभग 15 से अगर 20 के बीच में भी अगर नंबर आ गए, आप सॉल्व करते हैं, तो आपका ये बिल्कुल गांठ बांध लीजिए, कम से कम आपके 20 के ऊपर ही नंबर होंगे, 20 से 22 नंबर आपके पक्का आ जाएंगे एग्जाम में। तो आप लोग शुरुआत करिए और देखते हैं एक एक क्वेश्चन हम भी सॉल्व कराते हैं, और आप लोग अपने आप सॉल्व करिए, देखिए कितना हमारा सही हो रहा है और मिलाते जाइए हमसे। तो और क्या और कुछ बताना चाहता हूँ कि जितने भी आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं और जो भी सब्जेक्ट हैं, सब्जेक्ट रिलेटेड Pdf जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की हैं, वो सारे हमारे टेलीग्राम चैनल पर दे दी गई हैं Pdf. तो आप लोग उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी आपको Pdf चाहिए, जिसकी आपको ज़रूरत है, नीड्स हैं, तो वहाँ से आप लोग Pdf उसको पढ़ लीजिए, जो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। तो पहला क्वेश्चन हमारा है कि सात चार दो पाँच आठ में दो का स्थानीय मान क्या है। तो आपको स्थानीय मान क्या होता है कि जो जहाँ पर जिसका पूछा जाए स्थानीय मान, मान लीजिए यहाँ पर इतनी डिजिट है सात चार दो पाँच आठ में दो का स्थानीय मान पूछा जा रहा है, तो आप क्या करेंगे, दो को एज इट इज लिख देंगे। ठीक, दो एज इट इज लिख देंगे, जैसे दो यहाँ पर है तो इतना ही दो लिख देंगे आप। अब दो यहाँ डिजिट देखिए, दो का स्थानीय मान निकालना है तो इस डिजिट में दो आप सर्च करिए, दो यहाँ पर है तो डायरेक्ट दो ऐसे ही लिख दीजिए, लिख दिया। अब देखिए दो के बाद कितनी डिजिट है, एक दो, दो डिजिट है, तो आप इसके आगे दो जीरो लगा दीजिए। देखिए दो सौ कहीं पर है इसमें, ये दो सौ है, तो आपका बी वाला आंसर सही हो जाएगा। ठीक, फिर अगला क्वेश्चन देखिए, दूस-, दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है आपका, तीन बटे दो का व्युत्क्रम नहीं है। तीन बटे दो का व्युत्क्रम नहीं है, तो तीन बटे दो का व्युत्क्रम क्या होगा, दो बटा तीन होगा। ठीक है, तो जिस दो बटा तीन ये व्युत्क्रम होगा, ठीक, वो पूछ रहा है कि कौन सा व्युत्क्रम नहीं होगा, तो देखते हैं कौन सा नहीं होगा। चार बटे छः, इसे चार बटे छः दिया गया है, तो दो दूनी चार, दो तीन छः, तो ये इससे मिल रहा है, तो इसका मतलब ये व्युत्क्रम है, ठीक। तो ये कोई हमारा पहला ऑप्शन नहीं होगा। दूसरा देखते हैं आठ बटे बारह, तो चार दूनी आठ, चार तीन बारह, ये भी व्युत्क्रम है इसका, ठीक है। उसका अपोजिट जैसे ती, तीन बटा दो है तो इसका व्युत्क्रम दो बटा तीन होगा, तो ये भी है, ये भी है। वो पूछ रहा है कौन सा नहीं होगा, तो ये अगला वाला देखिए छः बटे चार, तो इसमें क्या होगा, दो तीन छः, दो दूनी चार। देखो ये व्युत्क्रम नहीं आएगा, ये तो सेम आ गया ना, तो ये व्युत्क्रम नहीं होगा, तो ये वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, मतलब छः बटे चार आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है आपका, थर्ड नंबर है तेरह माइनस आठ गुणे दो प्लस तीन। तो ये क्वेश्चन आपका जो है, ये सारे क्वेश्चन आपका एक बॉडमॉस चैप्टर पढ़ाया गया है, उसमें आपको इसमें बॉडमॉस के बारे में बताया गया है, ठीक है। गुणा भाग जिसमें पढ़ाया गया है उसमें आपको बॉडमॉस के बारे में बताया गया है कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। तो हम लोग इसमें क्या करते हैं, B O D M A S लगाते हैं। इसमें क्या होता है, ब्रैकेट ऑफ डी से डिवाइड, एम से मल्टीपल, ए से एडिशन, एस से सब्सट्रैक्शन, इस हिसाब से क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए इसमें ब्रैकेट है, सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, तेरह माइनस आठ दूनी सोलह, ठीक है, प्लस तीन। उसके बाद एडिशन सॉल्व करते हैं, तो ऐड ये प्लस में है, ये प्लस में, तेरह तीन सोलह माइनस सोलह। अब लास्ट में सब्सट्रैक्ट करते हैं, सोलह से सोलह चला गया तो कितना बचा, जीरो। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। तीसरा और चौथे में आपका पूछ रहा है कि तीस और पैंतालीस का मासा है, तीस और पैंतालीस का मासा, तीस और पैंतालीस का मासा मैंने बताया था मासा कैसे निकालते हैं। जब मासा निकालते हैं, ये मासा और लासा चैप्टर जो है बहुत अच्छे से पढ़ाया गया है आपको, जो है एक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया गया है, उसमें लिंक दे दिया जाएगा। लासा मासा जितने भी हमारे चैप्टर हैं सारे के लिंक मिल जाएंगे। तो हमारा, हमने एक एक चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है। तो मासा वहाँ से लासा मासा देख लीजिए कैसे निकालते हैं। तो मासा में मैंने बताया था कि क्या निकालते हैं, फैक्टर निकालते हैं, और लासा में क्या निकालते हैं आपका, मल्टीपल निकालते हैं। इसमें मल्टीपल ज्ञात करते हैं, इसमें फैक्टर। तो फैक्टर इसके क्या होंगे, पाँच छक्का तीस, तीन तीन नौ, पच्चीस पैंतालीस, ये इतने फैक्टर हुए। तो मासा ज्ञात करना है, मासा मतलब क्या, H C F, highest common factor. तो हाई कॉमन कौन सा है, फाइव इसमें कॉमन है, सी फॉर कॉमन होता है, तो कॉमन देख लिया पाँच, पाँच है कॉमन और किसी में नहीं है, तो हमारा यहीं पर क्या हो गया, एच सी एफ पाँच हो गया। अच्छे से देखने के लिए हमारा वीडियो देखिए, ठीक है। तो पाँच हो गया। अब लिखा है पांचवा, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण होता है।
समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण ध्यान रखिए 60 डिग्री होता है। ये भी आपको हमारे त्रिभुज चैप्टर में बहुत अच्छे से डीपली बताया बताया गया है कि 60 कैसे आएगा, ठीक है। तो जाइए और उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और त्रिभुज चैप्टर देखिए और उसमें आसानी से आपको सारे रूल्स आपको पता चल जाएंगे। तो आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो हम लोग एग्जाम के पैटर्न के हिसाब से आगे क्वेश्चन देखते हैं। तो आपके पांच जो है बहुविकल्पी आते हैं, तो बहुविकल्पी हम लोगों ने देख लिए, बहुविकल्पी हम लोगों ने देख लिए। अब आपके छः क्वेश्चन क्या होते हैं, अतिलघु होते हैं। अतिलघु छः क्वेश्चन होते हैं, तो छः पाँच ग्यारह क्वेश्चन ये होते हैं। लघु अतिलघु जो ग्यारह नंबर के होते हैं, ये ग्यारह नंबर हमें दिलाते हैं। तो ये ग्यारह नंबर के क्वेश्चन हमारे बिल्कुल भी गलत नहीं होने चाहिए, क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं। मैंने फिर भी थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन रखे, एग्जाम में आपके आएंगे शायद इससे भी आसान क्वेश्चन आएंगे, तो आप घबराने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा अगर यही पैटर्न आप आ, से क्वेश्चन कर लेते हैं, अपने आप थोड़ी कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं, और आपको कोई भी अगर दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता दीजिए कि सर इस टाइप के क्वेश्चन अभी समझ में नहीं आ रहे हैं, तो मैं उसको क्वेश्चन आपको ज़रूर से ज़रूर सॉल्व करा के दे दूंगा। तो आप देखिए आगे देखते हैं हम लोग अतिलघु क्वेश्चन, बहुविकल्पी हम लोग के हो गए, अतिलघु में देखते हैं। पांच के प्रथम पांच अपवर्त लिखिए। तो मैंने अपवर्त, अप, अपवर्तक क्या होते हैं, अपवर्त क्या होते हैं, समापवर्तक क्या होते हैं, समापवर्त क्या होते हैं, ये चारों चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से lCM HCF चैप्टर में समझाया हुआ है। तो lCM HCF का हमारे दो पैटर्न चैप्टर, दो वीडियो हैं, तो उसमें जो पहला वीडियो है उसमें ये चीज़ अच्छे से आपको समझाई गई है। पूरे वीडियो में अपवर्त, समापवर्त, अपवर्तक, अपवर्त, यही चीज़ ही अच्छे से बताई गई है। तो आप ज़रूर से ज़रूर देख लें, क्योंकि इससे एक क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन आपके मिल सकते हैं। मतलब आप अगर lCM HCF वाला हमारा वीडियो देख लिए तो कम से कम आप वो, आपको वो वीडियो चार नंबर दिला सकता है। तो चार नंबर कम नहीं होते हैं, बहुत होते हैं चार नंबर, अच्छे से आप जो स्कोर कर सकेंगे। तो पाँच के अपवर्त क्या होते हैं, अपवर्त क्या होता है तो वो आप वीडियो में देखिएगा, बाकी मैं बता दे रहा हूँ। अपवर्त क्या मल्टीपल इनके लिखे जाते हैं। मल्टीपल का मतलब होता है ये पहाड़ा है इसके, तो पाँच दूनी दस, पंद्रह, पाँच चक्कू बीस, पचम पच्चीस, ये इसके क्या हो जाएंगे, पाँच अपवर्त हो जाएंगे। तो आप देख लीजिए कैसे होते हैं। ये इसका पाँच का पहाड़ा, जिसका अपवर्त पूछा जाए वही पहाड़ा पढ़ते चले जाएंगे, वही उसका अपवर्त होता है। पाँच पूछा गया पाँच लिख दो, आगे छः पूछा जाता है तो पाँच पच्चीस तीस पैंतीस चालीस, ऐसे आपके अपवर्त बढ़ते जाएंगे जितने पूछे जाए। अगला क्वेश्चन हमारा है seven x plus y plus z minus x x minus y plus z का मान ज्ञात करो। तो ये क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है, x plus y plus z, ठीक है, Minus x minus y plus z. तो ये कैसे सॉल्व होगा, x plus y plus z as it is उतार लिया। अब इसमें देखिए ब्रैकेट लगा है, ब्रैकेट के बाहर माइनस लगा हुआ है। मैंने ये बताया सजाती विजाती चैप्टर में आपको बहुत अच्छे समझाया गया है कि जब भी माइनस का अंदर गुणा किया जाता है तो जो अंदर के डिजिट होते हैं उनके निशान चेंज हो जाते हैं, बदल जाते हैं। तो x प्लस में है तो माइनस हो जाए, x हो जाएगा, ये माइनस में है तो ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस में है तो ये माइनस हो जाएगा। तो z plus minus cancel out कर दिया जाएगा, minus x plus x cancel हो जाएगा, और y y प्लस में है तो क्या हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा। यही आपका आंसर होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हम लोग सात सात हो गए, छठा सातवां हो गया, आठवां देखते हैं। आठवां भी क्वेश्चन आसान है, जैसे आपके एग्जाम में आता है सिर्फ परिमाप पूछ दिया जाता है, बाकी इतना कोई दिक्कत, लंबाई चौड़ाई दे देगा, परिमाप पूछ लेगा। लेकिन मैंने थोड़ा सा इसको घुमा के क्वेश्चन दिया गया है, मैंने दिया है, मैंने खुद थोड़ा सा, जिससे आप लोग दिमाग लगाएं, इससे ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में। देख लीजिए, एक आयत का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कितना है आयत का, चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर, उसकी लंबाई, लंबाई कितनी है, आठ सेंटीमीटर। तो हमें परिमाप निकालना है, परिमाप हमें निकालना है। तो आपको आयत का परिमाप पता होता है, आयत का परिमाप क्या होता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। आप कहेंगे सर यहाँ पर लंबाई तो दे दी गई है, लंबाई तो दे दी गई है, लेकिन हमें चौड़ाई नहीं दी गई है। आप ये कहेंगे सर लंबाई तो दी है, चौड़ाई नहीं दी है, तो हम क्या करेंगे, दो लंबाई रख दिया आठ, लेकिन चौड़ाई नहीं दी है, तो हम कैसे आगे निकालेंगे इसका वैल्यू। तो आप देखिए कैसे निकालेंगे इसकी वैल्यू। चौड़ाई नहीं दी है तो क्या करना, क्षेत्रफल तो दिया गया है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। क्षेत्रफल कितना दिया है, चालीस, लंबाई आपकी कितनी दी गई है, आठ गुणे चौड़ाई। तो यहाँ पर आठ पच्चीस चालीस, तो चौड़ाई आपकी कितनी हो जाएगी, पाँच सेंटीमीटर। ये आपकी चौड़ाई हो गई पाँच सेंटीमीटर। तो आपके क्या आठ प्लस पाँच ये हुआ दो गुणे आठ पाँच कितना तेरह होता है, तेरह दूना छब्बीस सेंटीमीटर। यही आपका आंसर हो जाएगा। एक बात बता रहे हैं, ये इसकी जो यूनिट हो, होती है, यूनिट लिखना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि एग्जामिनर क्या करेगा, आपका यूनिट के भी मार्क्स कट कर देगा। यूनिट ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखिए, यूनिट ज़रूर लिखिएगा। तो हमारा ये क्वेश्चन हो गया, आठ नंबर भी छठा क्वेश्चन हो गया, सातवां हो गया, आठवां क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग देखते हैं नवा क्वेश्चन।
नवा क्वेश्चन बहुत ही आसान है क्वेश्चन आपके, मैंने बताया था जब पढ़ा रहे थे चैप्टर की, इस नौवे क्वेश्चन जैसे जो है इसके जो है क्वेश्चन चार टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम में। तो मैंने उसमें आप वीडियो देखिएगा lCM HCF का, उसमें बताया गया है कि कौन से चार क्वेश्चन बन सकते हैं, इस, इसके चार टाइप हो सकते हैं। तो देखिएगा, दो संख्याओं का गुणनफल ये होता है, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लासा इंटू मासा, ये हमारा फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले से कई क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। तो आपका दो संख्याओं का गुणनफल कितना गया 27, लासा आपका दिया गया है 9, मासा पूछा गया है नौ एक कम नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो मासा आपका कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा। यही आपका आंसर है। दो संख्याओं का गुणनफल 27 है, यदि लासा 9 है तो मासा उसका 3 होगा। ऐसे क्वेश्चन आप निकाल लेंगे इन क्वेश्चंस का आंसर्स। अगला क्वेश्चन देखिए, ये थोड़ा सा थोड़ा घुमावदार है क्वेश्चन, तो देखिए आसान है, थोड़ा सा बस देखने में लग रहा होगा। तीस नब्बे का कितना प्रतिशत कितने प्रतिशत होगा। मान लिया जो तीस है वो क्या होगा, नब्बे का एक्स प्रतिशत होगा। जो तीस जो है ये नब्बे का कितने प्रतिशत होगा, तो हमने मान लिया क्या है नब्बे का एक्स प्रतिशत होगा। तो मैंने आपको परसेंटेज चैप्टर पढ़ाया हुआ बहुत अच्छे से, जल्दी में ही आपको वीडियो मिली है तो उसको देखिएगा, उसमें बहुत अच्छे से बताया गया है। तीस मान क्या क्वेश्चन क्या, तीस नब्बे का कितने प्रतिशत होगा, तो तीस नब्बे का एक्स प्रतिशत होगा मैंने मान लिया। अब क्या करेंगे, तीस बराबर नब्बे का का मतलब मैंने बताया था गुणा एक्स, और परसेंट का मतलब मैंने बताया था एक बटा सौ। परसेंट का मतलब मैंने बताया जहाँ प्रतिशत लिखा हो वहां पर एक बटा सौ कर दीजिए। तो इसको करके देखिए, ये ये कैंसिल, ठीक है। तो इसको एक तरफ अगर ले जाते हैं तो क्या हो जाएगा, तीन गुणे सौ बटा नौ बराबर एक्स, ठीक है। तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा, हंड्रेड अपॉन थ्री। तो एक्स इक्वल टू तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत।
तो कितना प्रतिशत होगा? तीस नब्बे का कितना प्रतिशत होगा? X की वैल्यू हमारी निकाल आई तैंतीस सही एक बटा तीन, तो कितना आंसर आपका आ जाएगा? तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत होगा। ये आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो। क्वेश्चन ये भी आ सकता है, बहुविकल्पी क्वेश्चन में आपका पूछा जा सकता है क्वेश्चन, तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो। तो आपके ऑप्शन में एक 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 दे दिया जाएगा, नाइन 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 दे दिया जाएगा, कोई भी ऐसे ही डिजिट दे जाएंगे। तो बड़ी से बड़ी संख्या क्या होता है? नाइन नाइन नाइन, तीन पूछेगा ये, चार पूछे नौ, पाँच छः सात, ऐसे ही बढ़ाते जाएंगे जितने भी अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पूछा जाए। तो हमसे क्या कितने अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पूछा है कि तीन अंकों की, तो तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ये हो गई। अब आगे क्वेश्चन क्या क्या है, तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या की उत्तरवर्ती संख्या। उत्तरवर्ती संख्या मतलब इसके बाद आने वाली संख्या क्या होगी, बाद आने वाली संख्या में एक जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा बाद में एक जोड़ देंगे जीरो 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 एक, ये आपकी यही उत्तरवर्ती संख्या होगी। ये आपका आंसर आ गया। तो पांच बहुविकल्पी क्वेश्चन हो गए होते हैं, छह आपके अतिलघु होते हैं, बाकी लघु होते हैं। देखते हैं लघु आगे कितने क्वेश्चन होते हैं। आगे हम लोग देखते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, ये लघु उत्तरीय प्रश्न आपके दो दो नंबर के होते हैं, सात क्वेश्चन होते हैं, सात दूनी चौदह नंबर के ये होते हैं, और ग्यारह नंबर के वो क्वेश्चन टोटल पच्चीस नंबर के होते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं लघु उत्तरीय क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन। किसी वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर है तो उस वृत्त का व्यास ज्ञात करो। आप इसको देखिए, हमारा सर्कल चैप्टर सर्कल पढ़ाया था तो उसमें बताया था वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, pi r square. Pi r square वृत्त का क्षेत्रफल होता है। हमें दिया गया है एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया वृत्त का क्षेत्रफल। तो पाई की वैल्यू कितनी होती, बाईस बटे सात आर स्क्वायर इक्वल टू एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको कट कर दे दो से, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो सती चौदह, दो सती चौदह, ठीक, ग्यारह सती सतहत्तर। ठीक, आर स्क्वायर कितना हुआ आपका, R square equal to seven into seven centimetre square. तो आर स्क्वायर तो सात का स्क्वायर सेंटीमीटर का स्क्वायर, दोनों तरफ क्या करेंगे, दोनों तरफ दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्गमूल ज्ञात करने पर, ठीक, स्क्वायर रूट वर्गमूल निकाल लेंगे तो under root R square under root seven का square into under root centimetre square. तो क्या हो जाएगा, आर बाहर निकालेंगे तो स्क्वायर हट जाएगा, सात का भी स्क्वायर हट जाएगा, सेंटीमीटर का भी स्क्वायर, तो क्या निकालेगा, आर की वैल्यू सात सेंटीमीटर निकल आएगी। आर कितना है, सात सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, वृत्त का व्यास निकालना है। ये हमें क्या निकला है, त्रिज्या निकल आई। व्यास क्या होता है, व्यास बराबर दो गुणे त्रिज्या। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से आपको हमारे जो है वर्ग का चैप्टर है, वृत्त का चैप्टर है, वृत्त के चैप्टर में आपको ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो व्यास डायमीटर क्या हो जाएगा इसका, दो गुणे त्रिज्या आपकी कितने है, सात सेंटीमीटर, तो इसका मतलब चौदह सेंटीमीटर किसी वृत्त का व्यास होगा जिसका क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। तो अब हम लोग अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसी टाइप के आगे क्वेश्चन भी सॉल्व करके आप लोग खुद से देखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दो अंडर रूट तीन मीटर स्क्वायर है, इसका परिमाप निकालना है हमें, परिमाप क्या होगा। तो आप हमारा त्रिभुज चैप्टर देखिए, इसके लिए त्रिभुज में अच्छे से बताया गया है, ये क्वेश्चन बताए गए हैं, तो आप लोग त्रिभुज का चैप्टर देखिए। त्रिभुज में क्या, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दो अंडर रूट तीन मीटर स्क्वायर है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको पता है क्या होता है, root three by four into भुजा स्क्वायर रूट थ्री मीटर। ठीक है, ये होता है आपका, ये हमें पता हुआ है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दो अंडर तीन मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल दिया गया है, लेकिन इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, रूट थ्री बाई फोर भुजा स्क्वायर। रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो गया, तो भुजा square equals to eight metre square. ठीक है, अब इसका क्या करेंगे, वर्गमूल, वर्गमूल लेने पर क्या हो जाएगा, भुजा स्क्वायर का वर्गमूल ले लो, आठ का वर्गमूल ले लो, मीटर स्क्वायर का वर्गमूल हो जाएगा। ठीक है, तो भुजा स्क्वायर, स्क्वायर है अंदर तो बाहर निकलेगा, सिर्फ भुजा रहेगा, भुजा बराबर क्या हो जाएगा, आठ का वर्गमूल होगा टू रूट टू, ये मीटर हो जाएगा। क्या हमें पता चल गया, भुजा पता चल गई, भुजा पता चल गया, हमें निकालना क्या परिमाप, परिमाप निकालना है। परिमाप का फॉर्मूला का समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, थ्री इंटू भुजा इक्वल टू आपका होगा तीन गुणे दो रूट दो मीटर। तो क्या हो जाएगा, तीन दूनी छः root two, six root two आपका मीटर, यही आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे ही छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे जो आपको पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, पूछे जाते हैं कभी कभी, या ना इतना दिया उसने क्या दिया, क्षेत्रफल दे दिया आपको और बोला भुजा कितनी होगी, या भुजा दे दिया तो भुजा के बाद आपसे क्षेत्रफल पूछ लिया, या ये परिमाप नहीं पूछा, कभी कभी ऐसे पूछ लेता है। जैसे भी आपका क्वेश्चन पूछा जाए, जितना भी घुमाए फिराएं, लेकिन इससे ज़्यादा आगे क्वेश्चन निकाल नहीं पाएगा एग्जामिनर। कोई भी क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो इससे ज़्यादा बेहतर नहीं दे पाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें इस टाइप के क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लीजिए, जो भी इससे मिलते जुलते हों वो प्रैक्टिस करिए। आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके बताइए, सर ये प्रॉब्लम हो रही है, तो उसको आपको सॉल्व किया जाएगा प्रॉब्लम आपकी। हम लोग चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौदह नंबर हमारा परसेंटेज चैप्टर का है, तो परसेंटेज चैप्टर थोड़ा सा अलग क्वेश्चन देखते हैं। आप कहेंगे सर ऐसा तो क्वेश्चन बताया नहीं, लेकिन हाँ बताया है आपके, आप इसको परसेंटेज चैप्टर देखिए हमारा, तो उसमें आपको इस टाइप का क्वेश्चन बताया गया है। सेकंड जो परसेंटेज का वीडियो है उसमें आपको इस टाइप का कुछ क्वेश्चन मिल जाएंगे। देखिए, एक व्यक्ति अपनी आय का अस्सी परसेंट व्यय कर देता है। मैंने क्या परसेंटेज चैप्टर में मैंने बताया था आपको किसी चीज़ की तुलना, परसेंटेज क्या दिखाता है, किसी चीज़ की तुलना, ठीक है। तो वो तुलना किससे हो, होती है, सौ से तुलना की जाती है। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक व्यक्ति अपनी आय का अस्सी परसेंट व्यय कर देता है। ये तुलना किससे हो रही है, सौ से हो रही है। तो व्यय कितना कर देता है, अस्सी परसेंट व्यय कर देता है। अब उसके पास अगर अस्सी परसेंट वो व्यय कर देता है तो उसके पास बचत कितनी होगी। अगर अस्सी परसेंट उसने खर्च कर दिया तो सौ से अस्सी निकाल देंगे, कितने परसेंट आपकी बचत बचेगी, ट्वेंटी परसेंट। मतलब किसी व्यक्ति की आय जो है हंड्रेड परसेंट होगी, हंड्रेड परसेंट में से उसने व्यय कितने कर दिया, अस्सी परसेंट व्यय कर दिया, बचत उसकी हो गई ट्वेंटी परसेंट। वही बचत किसके बराबर है, उस कर देता है। यदि उसकी बचत एक सौ बीस रुपये है और उसकी बचत कितनी है, एक सौ बीस रुपया, एक सौ बीस रुपया। परसेंट की बात करेंगे तो एक सौ बीस परसेंट, सॉरी परसेंट की बात करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट है, अगर रुपये की बात करेंगे तो एक सौ बीस रुपया उसके बचते हैं। ये कहा जैसे कि आपसे कह दिया गया आपके एग्जाम में आठ सौ में मैंने बताया था परसेंटेज चैप्टर अगर आप देखेंगे आठ सौ में उसमें बताया था कि सात सौ बीस मार्क्स आते हैं, या आपको आपसे कह दिया जाए आपसे कह दिया जाएगा आपके मार्क्स नब्बे परसेंट हैं, आपसे किसी ने पूछ लिया कि आपके नंबर कितने आए, तो आपने कहा मेरे नंबर नब्बे परसेंट हैं, ठीक। अगर किसी दूसरे व्यक्ति ने पूछा आपके कितने नंबर हैं, तो आप उस दूसरे व्यक्ति से बोल दिए हमारे सात सौ बीस नंबर हैं। उसने पूछा कितने में, बोला आठ सौ में। तो आप सात सौ बीस बताएं या नब्बे परसेंट बताएं तो उसका मतलब तो एक ही है, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब अगर डिजिट में बताते हैं तो सात सौ बीस नंबर आप किसी को बताएंगे और बताते हैं परसेंटेज में तो नब्बे परसेंट बोल देंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर है। तो बचत एक सौ बीस रुपया है और परसेंट में बीस परसेंट है, तो बीस उसकी आय मान लिया एक्स थी, एक्स का बीस परसेंट कितना होगा, एक सौ बीस रुपया, ठीक। ये क्वेश्चन है आपका। तो एक्स का बीस परसेंट मतलब बीस परसेंट का मतलब मैंने बताया सौ होता है, सौ एक सौ बीस रुपये, ठीक। तो इसको कैंसिल आउट कर दो, दो इससे इससे दो छंग बारह, छः बचा उधर, तो एक्स बराबर कितना होगा, छः सौ रुपया। किसी व्यक्ति की कमाई कितनी होगी अगर छः सौ रुपया उसकी कमाई हो रही है महीने की, ठीक, छः सौ रुपये उसकी कमाई हो रही है, तो वो व्यय कितना करता है, उसका व्यय निकाल लो। व्यय कितना करता है, अस्सी परसेंट खर्च कर देता है। छः सौ का अस्सी परसेंट निकाल लेते हैं, ये ये तो आठ छः अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपया, सॉरी चार सौ अस्सी रुपया वो खर्च कर देता है। चार सौ अस्सी रुपया खर्च कर देगा, उसके पास बचेगा कितना? अगर छः सौ रुपया आपके पास है, मान लिया आपके जेब में छः सौ रुपया है, आपने चार सौ अस्सी रुपया खर्च कर दिया, चार सौ अस्सी रुपया खर्च कर दिया, तो आपके जेब में कितने रुपये बचेंगे? जीरो, दस से आठ गया दो, पाँच से चार गया एक सौ बीस, एक सौ बीस रुपया आपकी जेब में बचेंगे। तो यही क्वेश्चन पूछ रहा था, एक व्यक्ति अपनी आय का अस्सी परसेंट व्यय कर देता है, तो अस्सी परसेंट अगर उसने खर्च कर दिया तो उसके पास कितने रुपया बचे? बीस परसेंट बचे। बीस परसेंट क्या है, उसकी बचत बीस परसेंट है, ठीक, और रुपये में एक सौ बीस रुपया है, तो एक सौ बीस जो है रुपया बीस परसेंट के बराबर होगी। तो हमने बराबर कर दिया। आय तथा व्यय अलग अलग ज्ञात करो, आय और व्यय अलग अलग ज्ञात करनी, तो आय उसकी कितनी होगी, आय उसकी छः सौ रुपया निकाल गई, ठीक, व्यय उसने किया चार सौ अस्सी रुपया, उसके बाद बचेंगे कितने, एक सौ बीस रुपया। देखो यही उसकी बचत आ गई। अगर ऐसे भी देखेंगे तो एक सौ बीस रुपया सही सही मारा, यही आंसर हुआ। अगर इसमें कोई भी दिक्कत लग रही है तो आप बताइएगा फिर से, ठीक है। मेरे हिसाब से कोई भी दिक्कत नहीं हो होनी चाहिए, इतनी डिटेल से अच्छे से मैंने बता दिया है। तो बारह नंबर क्वेश्चन हो गया, तेरह नंबर हो गया, चौदह हो गया, पंद्रह नंबर क्वेश्चन। ये पंद्रह नंबर क्वेश्चन हमारा फिर से आ गया किस पे बेस्ड, बॉडमास पे बेस्ड। एक सौ इक्कीस माइनस सोलह माइनस चौदह minus three nine minus six, तो बॉडमॉस से सबसे पहले बी फॉर ब्रैकेट, ठीक, ब्रैकेट सारे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले छोटा, फिर मंझला, फिर बड़ा। सबसे पहले छोटा ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, फिर मंझला सॉल्व करेंगे, फिर बड़ा। तो सबसे छोटा ब्रैकेट यहाँ पर देखते हैं क्या है, एक सौ इक्कीस माइनस सोलह minus fourteen minus three into nine six three. तो छोटा ब्रैकेट सॉल्व हो गया। अब हम लोग मंझला ब्रैकेट, तो छोटा ब्रैकेट ये होता है, मंझला ब्रैकेट ये होता है और बड़ा ब्रैकेट आपका ये होता है। सबसे पहले छोटा सॉल्व मैंने किया, अब हमारा नंबर है मंझला सॉल्व करने का। मंझला सॉल्व करते हैं तो एक सौ इक्कीस माइनस सोलह माइनस फोर्टीन माइनस नाइन, ठीक है, तो one twenty one minus sixteen minus चौदह से पाँच गया, पाँच बचा, ठीक है, सॉरी इसको ये कर लीजिए भाग में, ठीक है, एक सौ इक्कीस ये डिवाइड, ये डिवाइड कर लीजिए, ठीक। तो हमारा क्या होगा, सबसे पहले चौदह से नौ गया, पाँच बचा, ये आपके क्या हो जाएगा, सॉरी मंझला ब्रैकेट आपका पूरा पूरा सॉल्व हो गया, तो मंझला लगाने की जरूरत नहीं, सीधे बड़ा ब्रैकेट लगाइए। सोलह माइनस चौदह में से नौ गया, पाँच बचा, तो पाँच ये कर लिया, तो एक सौ इक्कीस सोलह से पाँच गया, कितना ग्यारह बचा, और ग्यारह एक सौ इक्कीस डिवाइड है ये ग्यारह, तो ग्यारह ग्राम एक सौ इक्कीस, तो आपका ग्यारह यही आपका आंसर हो जाएगा। अगर मैंने ये भाग का निशान नहीं लगाया होता तो आपका कितना आंसर आ जाता, माइनस था, माइनस ग्यारह कर देते तो एक सौ इक्कीस से ग्यारह चले जाते तो आपका कितना आता, जीरो दो से एक गया एक, तो आपका एक सौ दस आंसर आता। बात ऐसे ये आया, कोई दिक्कत नहीं, नहीं बदली है तो भी कोई दिक्कत नहीं, बदल देते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं। प्रोसेस सही रखिए, आपका पैटर्न सही रखिए, बस आपका क्वेश्चन सही होगा, ये मत देखिए कुछ भी हो, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा आया हुआ है लासा मासा पे बेस्ड, कैसे हम पहचानेंगे। देखिए, कपड़े के तीन थानों की लंबाई 125 मीटर, 220 मीटर, 275 मीटर है। बड़ी से बड़ी नाप का फीता बताइए जो तीनों थानों के कपड़ों को पूरा पूरा नाप सके। तो मैंने आपसे बोला था कि जहाँ पर बड़ी से बड़ी आ जाए, जहाँ पर भी बड़ी से, जब मैंने लासा मासा चैप्टर पढ़ाया था तो आपसे बोला था अगर बड़ी से बड़ी आ जाए तो आप क्या तुरंत करेंगे, मासा निकाल देंगे, जो भी डिजिट दिए होंगे उनका मासा निकाल देंगे। मैंने एक ट्रिक बताई थी, जहाँ पर बड़ी से बड़ी लिखा हो तो तुरंत उसमें मासा समझ लो निकालना है, जहाँ पर छोटी से छोटी नहीं लिखा हो वहाँ पर तुरंत लासा निकाल दीजिए।
बड़ी से बड़ी हो मासा, छोटी से छोटी हो लासा, बस इतना ही आपको ध्यान रखना, बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं ध्यान रखना है। तो लासा आप निकालेंगे, बड़ी से बड़ी दिया है तो सीधे लासा निकालनी, किसके बीच, 125 के बीच, 220 के बीच और 275 के बीच, इन तीनों के बीच लासा। तो हमने कोई दो डिजिट ले लो कोई भी, तो 220 भाग विद के द्वारा मासा निकाल दे रहे हैं हम। तो 220 एकम 220, 5 7 से दो गया 5, ये 220, तो 220। अब इसको देखिए 55 दूना किससे भाग जाएगा, तीन दो सौ एक सौ दस, पचपन तीन कितना हो जाएगा, तीन पचपन पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, पचपन चक्कू, चार पंचे बीस, दो बाईस, ठीक है। तो पचपन दूना एक सौ दस, एक मिनट देखिए, हाँ तो पचपन तीये, पचपन अगर तीये एक सौ पैंसठ जा रहा, पचपन चक्कू करके देखते हैं, चार, चार पंचे बीस का जीरो, हाँ चला दो, चार पंचे बीस तो बाईस, तो पूरा पूरा कैंसिल आउट हो गया। तो यहाँ पर एक डिजिट बची पचपन। अब पचपन को हम लोग क्या करेंगे, पचपन, अब यहाँ पर कौन बचा है, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में भाग करके देखते हैं तो क्या होगा, पचपन दूना एक सौ दस, पाँच, दो में से एक गया एक, पचपन, पंद्रह तीन पैंतालीस, दस, ठीक है, दस, यहाँ पर पंद्रह, दस एक कम दस, पाँच, फिर ये वाला दस यहाँ पर आ जाएगा, दस पाँच दूनी दस, तो लास्ट में हमारा कितना बचा, पाँच, पाँच, तो यही हमारा मासा हो जाएगा, कितना मासा, पाँच, मासा पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर मासा आपका कितना हुआ, पाँच। अब इसको अगर आप ऐसे नहीं करना चाह रहे हैं, ऐसे भी आप निकाल सकते हैं, भाग विधि के द्वारा मासा निकालेंगे पाँच, पाँच मासा आया तो इसमें क्या होगा, जो बड़ी से बड़ी नाप का फीता कितना होगा, जो बड़ी से बड़ी नाप का फीता होगा वो आपका पाँच मीटर का होगा, ठीक है। ये आपका मासा निकाला गया भाग विधि से। अगर आप, मैंने एक फैक्टर से निकालना सिखाया तो फैक्टर से अगर आप मासा करते हैं तो क्या होगा, ठीक है, मासा वही होगा जो तीनों डिजिट को पूरा पूरा विभाजित कर दे। अगर आप देख रहे हैं one twenty five, two two zero, two seven five, ठीक है, आप देखिए कौन सी डिजिट इसको दो तीनों को पूरी पूरी तरह विभाजित कर देगी। देखो दो से नहीं जाएगा, तीन से नहीं जाएगा, चार से नहीं जाएगा, पाँच से चला जाएगा। तो पाँच से पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, ठीक, पाँच चक्कू बीस, पाँच चक्कू बीस, पाँचम पच्चीस, पचम पच्चीस। अब देखो ऐसी कोई डिजिट है जो किससे पाँच से विभाजित हो गया पूरा पूरा, पाँच से पूरा पूरा विभाजित हो गया। अब ऐसी कोई भी डिजिट नहीं है जो इसको कोई एक डिजिट तीनों को कैंसिल आउट कर दे। ये डिजिट सिर्फ पाँच से कट सकती है, लेकिन चौवालीस पाँच से नहीं जाएगा, तो कोई भी ऐसी डिजिट नहीं है इस अब जो तीनों को ही कैंसिल आउट कर दे। इसलिए अगर पाँच कर दे रहा है तो यहाँ पर पाँच ही हमारा मासा होगा, तो बड़े से बड़ा फीता पाँच होगा। इसको अगर उससे करते हैं, फैक्टर निकाल के करते हैं तो ऐसे कर सकते हैं, पचम पच्चीस पंचे पाँच पाँच पाँच, ठीक। तो इसमें क्या करेंगे, ये किससे कैंसिल आउट हो रहा है, ये किसका फैक्टर कितना होगा, दो, दो से कैंसिल आउट हो गया तो कितना बचेगा, एक सौ दस, पचपन, ठीक। तो इसका हो जाएगा दस अलग कर लीजिए, बाईस अलग कर दीजिए, ठीक। तो इसको दो गुणे पाँच हो जाएगा और एक ग्यारह गुणे दो, ये इसके फैक्टर हो जाएंगे। ये फैक्टर करने का आसान तरीका है, ऐसे करके आप भी देख सकते हैं, है ना, ठीक है। अब इसका दो सौ पचहत्तर का फैक्टर करके देख लो, फैक्टर करके देख लो, पाँच से कैंसिल आउट करो, पचम पच्चीस, पाँच गुणे पचम पच्चीस, दो बचा पचपन, पचम पच्चीस के पाँच, पचम पच्चीस, छब्बीस सत्ताईस, पचपन गुणे पाँच गुणे, अब पचपन को आप किस में ब्रेक कर सकते हो, ग्यारह गुणे पाँच, ठीक। अब एच सी एफ आपको निकालना है, यानी मासा निकालना है, मासा निकालना है आपको, ये इसके फैक्टर हो जाएंगे, इतने फैक्टर हैं। तो मासा में क्या निकालते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालते हैं। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होते हैं आपके, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, कॉमन का मतलब होता है जो डिजिट तीनों में कॉमन हो। देखो इसमें कौन सा कॉमन है, पाँच जो है तीनों में है, ये पाँच जो है तीनों में मिल जा रहा है। अब ऐसी कोई भी डिजिट नहीं है जो तीनों में सेम हो, तो वही पाँच कॉमन है, पाँच लिख लिया। तो ऐसे भी मासा आप निकाल सकते तो तब भी बड़े से बड़ा थान आपका क्या होगा, पाँच मीटर का फीता लेना पड़ेगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखते हैं हम। तो देखिए आपका पंद्रह क्वेश्चन हो गए, पंद्रह सोलह हो गए, सॉरी सॉरी सत्रह क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सत्रह क्वेश्चन में, सत्रहवें क्वेश्चन में क्या है आपका, एक क्वेश्चन पिक्टोग्राफ का जरूर आता है आपके एग्जाम में। पिक्टोग्राफ का क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होता है, दो नंबर आपके इस क्वेश्चन से जरूर से जरूर मिल जाते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, अच्छे से आपको दो नंबर दिला सकता है, थोड़ा सा आप सावधानी अगर बरतते हैं तो। ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है आप देखिए।
रमेश के बगीचे में विभिन्न प्रकार के फूलों के पौधे लगाए। रमेश ने विभिन्न, रमेश के बगीचे में विभिन्न प्रकार के फूलों के पौधे लगे हैं, ठीक। तो नीचे दी गई सारणी में इन पौधों की संख्या दी गई है। नीचे दी गई सारणी में इन पौधों की संख्या है। गुलाब के तीस पौधे लगे हैं, गेंदा के पच्चीस लगे हैं, जूही के दस लगे हैं, डहेलिया के पंद्रह लगे हैं और रजनीगंधा के पैंतालीस जो है पौधे लगे हुए हैं। अब इन्हें पिक्टोग्राफ पे हमें प्रदर्शित करना है। तो पिक्टोग्राफ पर प्रदर्शित करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि जितने भी डिजिट दिए तीस, पैंतीस, दस, पंद्रह, पैंतालीस, इनमें से कोई भी एक डिजिट ऐसी लीजिए, हाईएस्ट डिजिट, हाईएस्ट डिजिट ऐसी लीजिए जो सब में सेम हो। इट मीन्स हम एक प्रकार से कह सकते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि जो भी हाईएस्ट हमारी डिजिट होगी वो कॉमन हो, हाईएस्ट कॉमन डिजिट हमारी ली जाएगी इन सारे चीज़ों में। तो देखिए कौन सी डिजिट इसमें हाईएस्ट होगी, जो सेम होगी वो होगी माना पाँच। पाँच डिजिट देखो, पाँच छक्का तीस पूरा पूरा कट जा रहा है, पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच ते पंद्रह, पाँच नौया पैंतालीस, पाँच जो है तीनों सबको जो है कैंसिल आउट कर दे रहा है। तो ऐसी डिजिट हाईएस्ट डिजिट लेंगे जो सबको जो है कैंसिल कर दे आसानी से, ठीक। पाँच को ले लिया। अब पाँच का हमने क्या ले लिया, संकेत में लिया जाता है। पाँच डिजिट वो क्या होंगी, एक फूल का मतलब हमारा क्या होगा, जैसे मैंने एक फूल ले लिया, ये फूल क्या होगा, ये फूल पाँच के बराबर होगा, ठीक, ये फूल हमारा पांच पौधों के बराबर होगा। तो हम लोग पिक्टोग्राफ पर दर्शाना है तो ऐसे लिख लेंगे गुलाब, ठीक, गेंदा, गेंदा, फिर जूही, फिर आपका डहेलिया, फिर लिख लेंगे अपना रजनीगंधा, रजनीगंधा आप लिख लीजिए। अब गुलाब के कितने पौधे हैं, तीस, इसके पच्चीस, इसके दस, इसके डहलिया के पंद्रह और रजनीगंधा के पैंतालीस, इतने हैं पौधे। तो आप सब में क्या करेंगे, पाँच से डिवाइड कर दीजिए, सब में पाँच से डिवाइड कर दीजिए, पाँच से डिवाइड, पाँच से डिवाइड, पाँच से डिवाइड कर दिया। क्यों पाँच से डिवाइड कर दिया, ये मैंने ये निकाला था पाँच, इससे डिवाइड कर दिया जाएगा। तो पाँच से डिवाइड करोगे कितने बचेगा, छः, इसमें पाँच से डिवाइड करोगे पाँच, इससे पाँच से डिवाइड करोगे टू, इसको पाँच से डिवाइड करोगे थ्री, इसको पाँच से डिवाइड करोगे तो नाइन आएगा, ठीक। तो ऐसे आप सीरीज एक बना लीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन होता है, दो नंबर आपके आसानी से दिला देगा ये क्वेश्चन।
एक ये, ये, ये डहेलिया, ठीक है, ऐसे बना लिया मैंने। अब गुलाब छः, ये छः है तो कितने फूल, पाँच छः फूल बना दीजिए, ऐसे छः फूल बना दीजिए। यहाँ पर छः आया डिवाइड करने पर, तो कितने फूल बनाएंगे आप, छः। ऐसे करके एक फूल, दो फूल, तीन फूल, चार फूल, पाँच, छः, दो दो चार दो छः फूल बना दिया। अब इसमें पाँच आया था तो यहाँ पर पाँच फूल बन जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच फूल। ठीक, यहाँ पर जूही के कितने फूल बनेंगे, दो फूल बनेंगे। ये डिजिट देखते हैं फूल बनाने में, तो यहाँ पर कितने बनेंगे, तीन, तीन। यहाँ पर कितने बनेंगे, नौ। तो आप नौ फूल यहाँ पर बना दीजिए, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फूल बन गए। तो यही आपका क्या होता है, पिक्टोग्राफ। ऐसे ही आपको दर्शाने होते हैं। अगर आपको पांच, अगर फूल ना लेते आप सिर्फ ये लेते, कोई भी एक सिंबल ले लेते, ये सिंबल ले लेते तो हर जगह ये स्टार बन जाता है, स्टार छः स्टार बन जाते, पाँच स्टार बन जाते, टू स्टार बन जाते, थ्री स्टार, नाइन स्टार, स्टार बना देते। तो आपके इस टाइप के क्वेश्चन आएगा पिक्टोग्राफ का। तो ये क्वेश्चन हो गया। लास्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन अठारह नंबर, एक क्वेश्चन जो आता है आपका वो आएगा पटरी प्रकार की सहायता से एक कोण बनाने का आता है। वो कोण चाहे आपका तीस डिग्री का हो, आपका साठ डिग्री का हो या नब्बे डिग्री का हो, तो एक कोण निकालना बनाना जरूर आता है। तो आप लोग पट्टी प्रकार की सहायता से एक कोण बनाना जरूर से जरूर सीख लीजिए। वो कोण कैसे बनते हैं तो आप देखिए, आपके एग्जाम में सिर्फ तीन चार कोण आते हैं। एक आता है आपका तीस डिग्री, तीस, साठ, नब्बे, यही कोण आपके एग्जाम में एग्जाम में बनाने का आते हैं। तो आप कोण ये बनाने के लिए क्या करेंगे, मान लीजिए आपका अठारह क्वेश्चन है, नब्बे डिग्री का कोण बनाइए। ये आपका एग्जाम में आ गया। तो आप कैसे बनाएंगे, कोई भी एक ये रेखा सीधी खींच लिए, यहाँ पर एक पॉइंट ले लीजिए, ठीक, एक प्रकार अपना लीजिए और प्रकार को यहाँ पर रख करके एक गोला ऐसे गोल गोल गोला ऐसे लगा लीजिए, इसको लगा लिया, ठीक। उसके बाद कोई भी एक चाप ले लीजिए, एक चाप ले लिए, ठीक है, आधे जहाँ से ये लगाया है तो यहाँ से कोई भी आधे से अधिक चाप ले लीजिए, एक चाप ले लिया, मान लिया ये लिया चाप, तो यहाँ से एक चाप यहाँ से कट कट कर दिया, तो ये आपका कितने डिग्री का कोण होता है, ये आपका जो बनता है साठ। फिर ठीक है, यहाँ पर फिर रखा प्रकार, फिर इधर एक मारा कट, तो ये आपका कितना बनता है एक सौ बीस। और यहाँ और यहाँ पर एक बार यहाँ पर रखकर प्रकार ऐसे कट मारिए, एक बार यहाँ पर ऐसे रख के कट मारिए, तो ये आपका बन जाता है नब्बे। ये जो कोण आपका बनता है ये नब्बे। अगर यहाँ पे और यहाँ पे प्रकार रख करके ऐसे ऐसे कट मारते हैं तो ये जो आपका कोण बनता है वो तीस डिग्री का बनता है। तो ये आप लोग सीख लीजिए, तीस साठ नब्बे प्रकार पटरी की सहायता से कोण बनाना। तो यही क्वेश्चन आपके होते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो है Model paper समाप्त हो गया। ज़्यादा से ज़्यादा आपका बहुत ज़्यादा मैंने समझाया अच्छे से, बहुत ज़्यादा अगर टाइम लगा होगा तो पैंतालीस मिनट, इससे ज़्यादा टाइम हमारा नहीं लगा होगा लगभग, ठीक है। तो पैंतालीस मिनट में अगर आपका पेपर मैंने सॉल्व करा दिया और भी सब समझा के, तो इसका मतलब अगर आपने अच्छे से पढ़ा तो आप पैंतीस से चाल चालीस पैंतालीस मिनट में आप भी सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। पंद्रह मिनट में, दस मिनट कॉपी भरने में निकल गया, पाँच मिनट में आप अपना रिवाइज कर लीजिए आसान सा पेपर। तो आपके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर लीजिए, इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आएंगे मैथ में। मैथ में बहुत बच्चे परेशान होते हैं, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी दिक्कत अगर मैथ मेरे रहते अगर मैथ में दिक्कत आई तो मेरा पढ़ाना बेकार, ठीक है। अगर फर्स्ट सेमेस्टर में अगर किसी को भी मैथ में दिक्कत आती, कैसे भी दिक्कत आती है, तो आप कमेंट करके हमारे नीचे बताइए, सर ये दिक्कत आ रही है, मैं सॉल्व करके ही आपको सॉल्व कराऊंगा, कुछ भी हो। तो यहाँ पर हमारा पहला Model paper समाप्त हुआ। तो आप कमेंट करके बताएं कि इस Model paper सॉल्व करने में आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, कितने मार्क्स आ रहे हैं, तो मैं उस हिसाब से आपको बताऊंगा कितनी और आगे आपको मेहनत करनी है। अगर अच्छा रिस्पांस रहा तो अगला Model paper जल्दी हम आपको एक अगला Model paper देंगे, ठीक है। Thank you class.